नमस्कार दोस्तों, हैपी स्टेडी पॉइंट पर आप सभी का हार्दिक स्वागते हुम, हभी ननन्न है मैं दीरस सर्मा, आज आपसे एक विशेशी टॉपिक पर एक इंपोर्डरेंट टॉपिक पर चर्चा के लिए आज हम आए हैं और टॉपिक है हमारा SSC CGL जो एक प्रतेक बच्चे की ख्वाइस होती है, सपना होता है कि हम इसे, इसे पॉइंट को यानि SSC CGL को हम क्या करें, टारगेट करके इस पर पहुंच सके तो हम बात करते हैं SSC CGL की, क्योंकि एक बच्चा जब सुरुवात में तयारी करता है तो उसे लगता है कि SSC CGL हो जाएगी, ये कोई बड़ी चीज है क्या, इसको तो कर लेंगे ठीक है, लेकिन जब बच्चा तयारी में लगता है, शुरुवात में पहले दिन तो बड़े जोर से तयारी करता है दूसरे दिन फिर थोड़ा कम, तीसरे दिन थोड़ा कम, शुरुवात में लगता है, SSCGL कोई बड़ी तोप थोड़ी है अगर तोप है तो एक गोड़ा मिदाग लेंगे, लेकिन फिर भी बच्चा क्या होता है, धीरे धीरे तयारी में लगता है एक एक्जाम देता है, रह जाता है, फिर सोचता है कि यार नहीं, ये नहीं होगी फिर वापिस का पहुँच जाता है, ग्रूब डी फर पहुँच जाता है, ठीक है तो हम बात जो कर रहे हैं, बात है SSCGL की, क्योंकि एक बच्चा SSCGL के लिए शुरुवात में तयारी में जुट जाता है, लेकिन जुटने के बाद में सबसे बड़ी चीज होती है, उचित मारक दर्शन की प्रते एक बच्चा कोचिंग में जाता है, बड़ी-बड़ी कोचिंगों में जाता है एक मोटी फीस, जहां से उससे मोटा धन लूट लिया जाता है, और बच्चा बाद में सोचता है कि यार नहीं, चलों, फिर पीछे मुड जाते है, ठीक है, तो एक उचित मारक दर्शन, आज हम एक टॉपिक पर चरचा करेंगे क्योंकि भारत की बात करें सबसे बड़ी भरती, इसे ही कहा जा रहा है वरतमान में, क्योंकि रेलवे, रेलवे तो एक सापने की तरह है, जो पांस साल में एक बार आता है, लेकिन हम बात करें से सीजियल, जो आपको और साल देखने को मिलती है, और इसके लिए प्रतेग ब ठीक है न, हम भी कस्टम ओपिसर बने, ठीक है न, हम भी एक्जामनर बने, तो उसके लिए ऐसे सीजियल को फाइट करना जरूर है, इसका जो सेलेक्शन प्रोसेज है, दो एक्जाम होती है, कितनी होती है, दो, टीर पार्ष्ट, टीर सेकिंड, ठीक है, देखिए, सब्जेक्ट कितने होंगे, आपके पास में, चार होंगे, मैथ होगी, रिजिनिंग होगी, जी ए और इंगलिस, जनरल, एरवान मेंट्स, और इंगलिस, रिजिनिंग और मैथ, ठीक है, तो आपके पास चार सब्जेक्ट अब देखिए, सब के 25-25 क्यूस्टन होंगे, बरो दोसो, नेगेटिव मार्किंग इसकी 1 upon 4 होती है, कितनी होती है, 1 upon 4 होती है, 1 by 4 होती है, टाइमिंग आपको एक गंटा मातर 60 मिनट मिलेंगी, क्यूसन हेंड्रेड होंगे, मिनट साथ, क्यूसन हेंड्रेड, अब देखिए, मैथ की हम बात करें, और रिजिनिंग की बात कर रहते हैं, जिसके अंदर क्या-क्या होता है, देखो, एक तो करेंट अपएर के टोटल क्यूसन, कुछ एक इंडियन GK, ठीक है, वर्ल्ड जीके के कुछ एक क्यूसन मिलेंगे, बाद बाकी इंडियन रिलेशन के 2-4 क्यूसन आपको मिलने वाले रहते हैं, इसके अंदर है, और यह है सबसे मेंचीद, इंगलीस है भई सबसे खत्रा, क्योंकि जो इंगलीस करेगा SSC में टॉप, वो ही बच्चा आगे निकनने वाला है, क्योंकि एक सब्जेक्ट का भी पिपर होता है, वहाँ बें सेकिंड की बात करें, टीर सेकिंड में आपको मैथ और इंगलीस ही तो रिजिनिंग और टोमेटिक आ जाती है, तीन सब्जेक्ट पर भी अगर कमांड रहती है, तो वो सेकिंड के लिए बल रहता है, देखिए आप, अब टीर सेकिंड, उसका जो पेपर पस्ट होता है, उसके अंदर क्या होता है, देखिए, सबसे पहले चीज़, यहाँ ने, जो होगा वो देखिए, आपके सामने होगा, पहले नमबर मैथ और रिजिनिंग, मैथ और रिजिनिंग होगी, और 30-30 क्यूशन होगे, यानि टोटल 60 क्यूशन, तीन नमबर का 180 नमबर के टोटल मैथ और रिजिनिंग होगी, जैसे ही 60 मिनट वी, वैसे ही स्क्रिन से म math reasoning, गायब और आपके सामने English और GA आ जाएगी ठीक है तो देखो math यहाँ भी important है वहाँ 25 क्यूशन है math reasoning के वहाँ पर 50 क्यूशन है यहाँ पर 60 क्यूशन है और 180 हम बात कर रहे थे SSE CGL आप GA में चाही normal रह जाएए लेकिन math और English को मश्ट बना लीजिए क्योंकि math और English जिसने भी मश्ट बनाई है उसी ने इसको भेदा है SSE CGL को आस्त कर record रहा है वही जिए क्योंकि math और math जिसकी top है reasoning आ जाती है ठीक है और अब बात करते है second जैसे ही 60 मिनट हुई आपके स सामने स्क्रीन पर होगे English ठीक है और English के 45 क्योंशन जीए के 25 क्योंशन टोटल क्योंशन कितने 70 वही तीन नंबर का 210 नंबर की है वही तो देखो आप English बड़े ही यहनि math तीस है English 45 क्योंशन आएंगे ठीक है ना अब देखे आप जैसे ही 60 मिनट कतम हुई यह भी गायब और आपके सामने होगा computer से related क्योंशन अब ध्यान से देखिए आप बहुत कतरना काम है वही computer का यही सब की नईया डूबे भी देता है और नईया 13 भी देता है कैसे देखो क्योंकि इसके क्योंशन केवल 20 है क्योंशन केवल 20 है समय 15 मिनटे मैं कहता हूं थोड़ा बहुत तो ब इसके number cutoff में नहीं add होते हैं cutoff की बात करें तो हमारे पास 200, 300, 390 number यहां से cutoff जाती है लेकिन यह जो computer है यह बड़ा ही खतरनाक है क्योंकि general का अंदर अगर कोई बच्चा है student है उसको 6 question करना जरूर है अगर वो 5 question पे है तो यहां 390 लिया हो फैल है कोई मतलब ही नहीं है EWS है क्या है EWS है तो कितने question चाहिए 5 question चाहिए बस कितने चाहिए 5 यह नहीं 5 तिया 15 नमबर कितने 15 ओभी सी वालों के लिए 5 और SCST की बात करें तो 4 कितने 4 SCST को 4 तिया 12 नमबर इसको 15 नमबर जनरल को 18 यह तो जरूरी है आएगा तभी जाकर पार पढ़ेगी तो और कि होती है typing क्योंकि data entry वाली उस्ट भी रहती है typing तो चाहिए इसके अंदर क्योंकि यह qualify के बाद में अगर हम typing की बात करें तो देखो 200 key depression यानि हम बात करें कि total अगर इसका average निकालते तो 27 वर्ड पर मिनट आता है लेकिन हम बात करें तो आपको speed minimum 35 वर्ड पर मिनट की तो ह नहीं होनी क्योंकि वह error भी ओती है ठीक ना गलतीया की नंबर करतें तो आपके speed कितनी होनी चाहिए 35 की speed होनी चाहिए तो देखो और भी वी पोष्ट होती है इसके अलग-अलग उती है उसके अंदर computer की speed पी चाहिए ठीक है ना letter तो अब देखिए आप यहाँ जो man चीज ह और प्लस में क्या English, क्या चीए English, Math और English, क्योंकि हर एक पोस्ट की एक अलग होती है, ठीक है, अगर आप अलग पोस्ट के लिए सेलेक्ट होते हो, और भी उची पोस्ट के लिए सेलेक्ट होते हो, तो वहाँ पर क्या करना पड़ेगा, पेरेग्राफ राइटी भी आता है, इंगलिस का, ठीक है न, तो इंगलिस के पेरेग्राफ भी लिखने होते हैं, अगर तो वहाँ पर क्योंकि पोस्ट होती है, और इंगलिस तो चाहिए, तो इंगलिस के बिगर इसके पार नहीं पड़ेगी, तो SSC-CGL, अगर फाइट करनी ह तो math और English math और English बिलकुल मस्ट होनी चाहिए और हम इस channel पर हमारे online platform पर happy study point पर हम आपके लिए math और English की classes जल्दी लेकर आ रहे है यानि complete CGL का भी courses लेकर आ रहे है तो आप जल्दी से जुड़ जाईए channel को subscribe कर दीजिए share कर दीजिए और bell icon को दबा लीजिए जिससे आगा में आने वाली वीडियो की सुचना आपके पास पहुँच जाए तो आप सभी के लिए ये एक अच्छा आउसर है कि आप हमारे channel से जुड़िए और आपको एक अच्छा content हम बात करें कि पढ़ाई से समदित आपको बहुती अच्छा matter लेकर हम आपके लिए आने वाले तो आप सभी channel को subscribe कर दीजिए धन्यवादा